ये देखिए guys, yummy tasty homemade ice cream, जो कि एक व्यूअर की हमारे रिक्वेस्ट थी कि हम होममेड आइसक्रीम बनाना बताएं। तो ये देखिए, आप इस आइसक्रीम को जिस भी फ्लेवर में बनाना चाहते हैं उस फ्लेवर में इसी तरह से बना कर के तैयार कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं एकदम क्रीमी टेक्सचर वाली होममेड आइसक्रीम की कैसे बनानी है, जो कि हम बनाना बता रहे हैं। हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra में। गाइस, आज हम आप लोगों को बनाना बताएंगे होममेड आइसक्रीम, जो कि क्रीमी क्रीमी टेक्सचर की होगी और यम्मी भी बहुत होगी, हेल्दी भी होगी। तो चलिए देखते हैं। ये देखिए गाइस, हमने एक पैन ले लिया है जिसमें हमने एक glass full fat milk add कर लिया है। आप बॉयल्ड या बिना बॉयल्ड दोनों ही में से किसी कोई एक ले सकते हैं। तो ये देख लीजिए, ले लिया है। इसको हम रख देंगे फ्लेम पर, तो इसको अच्छे से हम पका लेंगे। ठीक है, बॉयल अच्छे से आ जाएगा। और अब हम इसमें दूसरा इंग्रेडिएंट ऐड करेंगे बॉयल आने के बाद में। तो देखिए इस तरह से चलाते हुए इसको हम पका लेंगे। तो ये देखिए, हमने एक ले लिया है बाउल, जिसमें हम डाल देंगे एक स्पून कस्टर्ड पाउडर अपना, ठीक है, और हाफ हाफ ग्लास दूध और ऐड करेंगे, जिससे कि हम इसका घोल बनाएंगे। ठीक है, जो लंग्स फ्री घोल बन कर के तैयार होगा। तो इसको हम बना लेंगे लंग्स फ्री घोल। और ये देखिए घोल बनकर तैयार हो गया है, हमने हाफ ग्लास पूरा ऐड कर लिया है। तो ये देखिए गाइस, हमारे दूध में अच्छे से बॉयल आ चुका है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे अपने कस्टर्ड पाउडर वाला दूध, जो कि हमने बना करके रखा था। तो इसको हिलाते हुए डालेंगे, क्योंकि तली में बैठ जाता है, जिससे कि तली में ना बैठे। तो ये देखिए हमने डाल दिया है सारा का सारा, और उसको बराबर चलाते रहेंगे। तो ये देखिए गाढ़ा होने लगा है दूध। तो ये देखिए एक कटोरी हम, पौन कटोरी हमने ले लिया है चीनी, क्योंकि आइसक्रीम है तो आइसक्रीम मीठी ही अच्छी लगती है। तो ये देखिए सारी की सारी चीनी हमने इसमें ऐड कर दी है। तो ये देखिए गाइस, चीनी पिघलने लगी है, तो उसकी वजह से ये जो हमने दूध लिया था कस्टर्ड पाउडर वाला, तो ये इसमें चीनी मेल्ट हो करके थोड़ा सा पतला हो गया है। तो इसको हमें पकाना है, क्योंकि पानी की क्वांटिटी दूध में नहीं होनी चाहिए। यही एक अच्छी सी ट्रिक है हमारी अच्छी स्मूथली आइसक्रीम बनाने के लिए। तो इसको अच्छे से हमें पकाना है थिक होने तक। तो ये देखिए हमारा गाढ़ा होने लगा है अच्छे से। तो इसमें हम डाल देंगे हल्दी, दो से तीन पिंच हल्दी डालेंगे, क्योंकि हमने कहा हम वही इंग्रेडिएंट ऐड करेंगे जो हमारे घर में उपलब्ध हैं, इस वजह से। तो ये देखिए इस तरह से हम चलाते हुए पका लेंगे। आप चाहें तो आप फूड कलर ऐड कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, मगर फूड कलर सबके घर में उपस्थित नहीं होता है, इसीलिए हमने हल्दी यूज़ करी है। तो अच्छे से पका लेंगे, इससे हल्दी की महक नहीं आएगी। तो ये देखिए चलाते हुए हम थिक कर लेंगे।
तो ये देखिए गाइस, इस तरह अगर आपके पास फूड कलर है इस तरह का तो आप हल्दी की जगह फूड कलर भी ऐड कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। वनीला एसिड अगर आप यूज़ करेंगे तो Vanilla ice cream बन जाएगी। तो ये देखिए, तो चलिए इस तरह से हम गाढ़ा कर लेंगे। तो ये हमारा गाढ़ा हो चुका है, तो फ्लेम को करेंगे ऑफ, क्योंकि अभी हमारी हैवी तली की बर्तन है तो वो और भी गर्म होकर पक, पकेगा और इसको हम अच्छे से ठंडा कर लेंगे। तो ये ये हमने कुछ ड्राई फ्रूट ले लिए हैं, इनको हम बारीक बारीक चॉप करेंगे, जिससे कि बादाम है, किशमिश है, अखरोट है, पास्ता है। तो ये जो बादाम आपको लेने, जो ड्राई फ्रूट लेने हैं आप वो ले सकते हैं। तो ये देखिए अच्छे से इनको हम चॉप कर लेंगे। तो ये गाइस देख सकते हैं हमने चॉप करके रख लिए हैं और हमारा दूध जो है कढ़ाई में वो भी ठंडा हो चुका है। इसको हमने आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख दिया था, जो कि बिल्कुल चिल्ड हो चुका है। और हम अब इसे मिक्सी के जार में ट्रांसफ़र करेंगे। एक बात और गाइस, जब हमने दूध को फ्रिज में रखा था आधा घंटे के लिए, तब हमने मिक्सी के जार को भी आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख दिया था, जिससे कि मिक्सी का जार होता है वो भी अच्छे से ठंडा हो गया, चिल्ड हो गया। तो देखिए इसको, इसमें हम डालेंगे एक कटोरी फ्रेश मलाई, जो कि दूध को हम उबाल के रख देते हैं फ्रिज के अंदर, तो वो ऊपर से मलाई जम जाती है ना, तो वही हम यूज़ कर लेंगे। आपके पास अगर विप्ड क्रीम हो तो वो भी यूज़ कर सकते हैं, या फिर क्रीम जैसे अमूल क्रीम वगैरह है वो भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए इसको हम फिर से ग्राइंड कर लेंगे, मगर इतना ग्राइंड नहीं करेंगे कि दूध और मक्खन अलग हो जाए। ज़्यादा ग्राइंड करेंगे तो मक्खन अलग हो जाएगा, इसलिए हल्का सा ग्राइंड करेंगे। तो ये देखिए अब इसको हम उसी बर्तन में डाल लेंगे जिसमें हमें फ्रिज आइसक्रीम को जमाना है। तो ये देख सकते हैं इसे हमें सेमी थिक जमाना होगा आइसक्रीम को, ठीक है, पूरी तरह से जमाना नहीं होगा, सेमी थिक जमाना होगा, क्योंकि हमें एक बार और चरण करना है। तो इसको हम रख देंगे अब फ्रीजर में, ठीक है, अच्छे से फ्रीजर में रख देंगे। पहले हमने कढ़ाई में जब बनाया था कस्टर्ड पाउडर डालकर दूध, उसे हमने फ्रिज में रखा था ठंडा होने के लिए, मगर अब हम रखेंगे फ्रीजर में और इस जार को भी हम फ्रिज में रख देंगे। तो ये देखिए ठंडा हो चुका है और जम भी चुकी है। तो दो घंटे के लिए हमने फ्रिज में, फ्रीजर में रख दिया था, तो ये जम गई है, हाफ जम गई है, यानी सेमी थिक जम गई है। तो अब हम इसमें डाल देंगे अपनी सारी और फिर से इसे मिक्स कर लेंगे अच्छे से। तो ये देखिए जार भी हमारा अच्छे से ठंडा है। तो ये देखिए सेमी थिक जम गई है, तो इसको हम फिर से डालेंगे डालेंगे जार में और इसे हम फिर से फेंट लेंगे। तो ये देखिए हमने अपने ड्राई फ्रूट जो है वो तली में चिपका दिए, डाल दिए हैं। तो ये देखिए ऊपर से हमने अपनी आइसक्रीम जो फेंट कर रखी थी उसको भी डाल देना है। एक बार और गाइस बताएं कि ज़्यादा नहीं इसको फेंटना है, नहीं तो मलाई और और कस्टर्ड पाउडर अलग अलग हो जाएंगे, मक्खन निकल आएगा इसलिए। तो ये देखिए अब एक पॉलीथीन ले लें, आपके पास अगर खाना रैप करने वाली सीट हो वो उससे भी आप रैप कर सकते हैं, मगर हमने पॉलीथीन ले ली है क्योंकि ये सबके पास जनरली होती है। तो ये ice cream की सतह से टच करते हुए इसको रखना है। तो ये देखिए हमने बंद कर दिया है अच्छे से। अब हम इसे फ्रीजर में ओवरनाइट के लिए रख देंगे। आपकी अगर अच्छे से फ्रिज में जमती हो बर्फ़ तो आप पाँच से छः घंटे के लिए भी रख सकते हैं। तो देखिए जम करके कितनी यम्मी तरीके से तैयार है और बहुत अच्छे से जमी हुई है। तो इसको हम पाँच मिनट के लिए बाहर रख देंगे क्योंकि इसमें मैं मलाई ऐड करी है, जिसकी वजह से ये हार्ड हो जाती है, थोड़ी हैवी हो जाती है। तो ये देखिए इस तरह से हम कर रहे हैं ना तो काफ़ी हैवी हो गई है। इस वजह से देखिए पाँच मिनट हमने बाहर रख दिया था और कितने अच्छे से कट रही है ice cream. तो ये बहुत बहुत टेस्टी, बहुत यम्मी है। एक बार आप बनाकर खाएंगे ना तो मार्केट की ice cream खाना भूल जाएंगे, इतनी यम्मी, इतनी टेस्टी है। तो ये देखिए बहुत क्रीमी है, बहुत ज़्यादा हेल्दी है। तो ये देख सकते हैं गाइस, अगर हमारी ये रेसिपी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें और हेल्दी ice cream अपने बच्चों को घर में ही खिलाएं, बाहर की ice cream वगैरह ना दें, घर में बनाकर खिलाएं। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट रेसिपी के साथ।